How to fix Bheem Punjab National Bank app not working and not opening problem नमस्कार डोस्तो सुआगर है अब सभी का तिकिराज यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तो आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि केसे आप जो है Bheem Punjab National Bank app का ये problem solve केसे कर सकते हैं दोस्तो अगर आपको इस एप के अंदर पर इस तरह के का कुई भी problem कुई भी issue हो जाते है तो दोस्तो इस वीडियो को आप पूरा जरूर देखेगा यहाँ पर जो मैं आपको solution बताने वाला हूँ उसको follow जरूर कर लिजेगा ठीक है आपका problem यहाँ पर definitely fix हो जाएगा दोस्तो कभी कबर क्या होता है हमारे app के अंदर पर कोई bugs आ जाते हैं जिसके वज़े से हमें इस तरह के problem होते हैं सारे सारे app data crush करते हैं एप data corrupted हो जाते हैं तो इन सब के वज़े से दोस्तो एप के अंदर पर problem होते हैं तो फिलाल क्या करना है कैसे आपका solution होगा वो आपको पटा चलेगा वीडियो के अंदर पर तो वीडियो को शुरू से अंतक देख लिजेगा और वीडियो शुरू करने से पहले make sure चैनल को सबस्क्राइब करते हुए बेल आइकोन को क्लिक करें अगर आप अनलाइन पेसा कमाना चाते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा और किसी भी problem के regarding पर आप हमें twitter पे follow करके message कर सकते हैं चलिए वीडियो शुरू करते हैं सबसे पहले आप अपने mobile को restart करें एंद एंड चेक करके देखिए अगर problem solve होते हैं तो ठीक है अगर problem solve नहीं हो रहा है restart करने के बाद भी तो दोस्तों आप जो है एप को update कीज़े प्लेश्टोर में जाएए search कीज़े आपका beam Punjab National Bank उसके बाद एप को update कीज़े एप update करने से आपका bug problem भी solve होगा एप misbehaving problem भी solve होगा और अगर आपका app data में problem में app data crush कर रहा है या फिर किसी भी तरह का issue वो fix हो जाएगा और एप update करने से आपको latest feature भी मिलेगा ठीक है तो एप update करने के बाद आप अपने mobile को restart करें restart करने के बाद दोस्तों आप जो है check करके देखे आपका जो problem है solve हो चुका होगा दोस्तों किसी किसी का जो problem है वो इतना में solve हो जाते है तो अगर आपका भी solve हो जाते है तो ठीक है लेकिन दोस्तों मान लेजे यहाँ पर आपने यह solution किया फिर भी problem हो रहा है तो फिर क्या करना है तो दोस्तों आप जाएए अपने mobile के setting पर उसके बाद यहाँ पर आपको जाना है app and notification दोस्तों आपको यहाँ पर app and notification, manage app, install app, app management app manager करके option मिल सकते तो उसमें जाए उसमें जाने के बाद दोस्तों आप जो है search कीजे आपका beam pnb app, for stop कर दीजे उसके बाद storage and cache clear storage, ok कर दीजेगा यहाँ पर आपको permissions के अंदर पर जाना होगा और permissions आपको allow कर देना है तो make sure आप सारे permissions को allow करें ठीक है एक-एक permissions करके सारे allow कर देना है और allow करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर bake कीजिए bake करने के बाद mobile data and users पर जाएए और यहाँ पर जाने के बाद आपको mobile data and wifi access check कर लेना है जैसिके आपका data users access रिना चाहिए और wifi का access होना चाहिए ठीक है उसके बाद दोस्तों आप mobile को restart कीजिए and then check करके देख लीजिए आपका problem solve हो चुका होगा कई लोगों का problem दोस्तों इतने में solve हो जाते है लेकिन दोस्तों why any chance मान लिजिए अगर आपका problem solve नहीं हो पाते है इतना solution करने के बाद भी तो दोस्तों आप यहाँ पे क्या कीजिएगा आप अपने play store में जाएए और app को reinstall कर लीजिए ठीक है उसके लिए आपको पहले तो uninstall कर देना है uninstall करने के बाद दोस्तों आपको जाना है setting setting पर जाने के बाद दोस्तों system पर जाए system पर जाने के बाद आपका system वगरा अपडेट कर लीजिए ठीक है तो make sure आपका software वगरा अपडेट रहे और software वगरा अपडेट रहेगा तभी दोस्तों यहाँ पे आपका काम बनेगा और दोस्तों उसके बाद दोस्तों आप play store में जाएएगा and then app को यहाँ पे reinstall कर लीजिए तो जैसे दोस्तों आपका app reinstall हो लोगा आप एपको use करके देखे चला के देखे रीज रेजिस्टर कर लीजिए ठीक है आपको कोई भी problem कोई भी issue नहीं होगा तो इस तरह के से दोस्तों आपका जो यहाँ पे application का issue है जो problem है वो आप solve कर सकते हैं दोस्तों उमिद करते हैं आपको यह video बसने होगा thanks for watching